शुब्मन गिल ने ठोका दोराशगत तो पाकिस्तान भी हुआ मुरीद शुब्मन गिल ने बल्लेबाजी से ना सिर्फ किर्किट के दिग्ज़ों को किया इंप्रेस बलगी पाकिस्तानी रिबोर्टर का भी चुरा लिय दिल शुम्मन गिल बनेंगे पाकिस्तान के दामाद अफरीदी अक्तर भी हैं है रान शुम्मन गिल ने निजरेन के खिलाफ पहले बंडे मुकाबले में धोरशा तक जलकर करोलो फैंस का दिल ही जीत लिया और यह दिल ना सिर्फ भारतियों को जीता बल्कि पाकिस्तानी खिलाली भी इस बल्लेवाज की काबलियत को देख सलाम कर रहे हैं शुमन गिल की शांदर बल्लेवाजी की तरफ में कसीदे हर किर्किट के दिगजने पड़े गिल ने महस 149 गेंदों में 208 अनों की पारी खेली पूरे किर्किट जगत में को हिला कर रख दिया जिसमें 19 चोके और 9 गगंचुमी छके भी शामिल थे शुमन गिल ने ये धोराशन तक कैट होगा ट्विटर पर सारा तंदूल कर भी ट्रेन करने लग देए लेकिन इस बीच हैरान कर देने वाली बात ये रही कि पाकिस्तान के गिल के दिगजों ने तो गिल की तारीफ में कसीदे तो पड़े ही लेकिन इस बीच शुमन गिल की बल्लेवाजी देख पाकिस्तानी एंकर जैनाब आज भी अपना दिल हार बैठी उन्हेंने कहा है एक योवा बल्लेवाज ने वागई जिस तरह से बल्लेवाजी करते काई उनकी जितनी तारीफ की जाए कम होगी ऐसे मान बल्लेवाजों की वास्ता में बेहत कदर होती है और ऐसे बल्लेवाज अगर पाकिस्तान में हो तो यकिनन पाकिस्तानी किर्केट कहां से कहां पहुँच जाए गिल की बल्लेवाजी जितनी बार भी देखूं मन नहीं बढ़ता असल माईने मैं कहूं तो मैं तो दिल हार बेटी हूँ शुमन गिल की शांदर बल्ले बाजी पर जनाब अबास का इतना कहना ही काफी था फैंस के लिए सोचल मीडियो पर तो मानों बोचार सी आ गई हर कोई जैनाब अबास और शुमन गिल को लेकर ही चर्चा कर रहा है कुछ फैंस ने तो दोनों की भी रिष्टा तक बता दिया कई फैंस ने ये भी का कि होना हो अब गिल भाई को भावी मिल चुकी है और जल्द हो सकता है दोनों एक दूसरे के साथ रिलेशन्शिप में भी आ जाएं जबकि कई उने तो ये भी दावा किया कि दोनों पहरे से ही रिलेशन्शिप में हैं और अगर वास्तर में दोनों का रिलेशन्शिप में होते हैं तो ये कहना गलत नहीं कि आगे चल कर हो सकता है ये रिष्टा शादी का रूप ले ले और इस तरह से शुमन गिल पाकिस्तान के दामाद बन जाएंगे